gharelu khabar चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, कैसे हैं आप लोग, यह बताने के लिए कमेंट में जय chhathi maiya जरूर लिखें। दोस्तों, chhathi maiya की महिमा अपरंपार है। इनकी महिमा से कोई भी जाति, धर्म या वर्ग अछूता नहीं है। इसलिए इस पर्व को सभी धर्मों द्वारा बहुत ही प्रेम और एकता से मनाया जाता है। वे लोग जो इस व्रत को नहीं करते हैं वे भी इस पर्व में बढ़ चढ़कर योगदान देते हैं। चार दिन तक चलने वाला यह पर्व बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है और बहुत ही कठिन व्रत है यह। इसमें शुद्धता, स्वच्छता का बहुत ही ध्यान रखा जाता है। छठ पूजा पवित्र और स्वच्छता का त्यौहार है। छठ भगवान सूर्य की मानस बहन है। छठ पूजा को लेकर कई कथाएं और प्रथाएं प्रचलित है। इस पूजा को नियम पूर्वक बहुत ही श्रद्धा से करना चाहिए। छठ को प्रकृति पूजा से जोड़कर भी देखा जाता है। व्रत के पहले दिन यानी कार्तिक शुक्ल पक्ष की चतुर्थी को नहाय खाए का नियम होता है। छठ में इसका बड़ी कड़ाई से पालन किया जाता है। वहीं छठ में व्रती को छठ के नियमों का भी पालन करना होता है, जिसके लिए सावधानियां बरतनी चाहिए, तभी आपका छठ पूजा, छठ व्रत सब सफल माना जाता है, वरना chhathi maiya नाराज हो जाती है। तो चलिए आज इसके इस वीडियो से के माध्यम से हम आपको बताएंगे कि छठ पूजा में भूल कर भी ना करें ये गलतियां। जी हाँ दोस्तों, छठ पूजा का व्रत आप कर रही हैं, छठ व्रत कर रही हैं, तो बिल्कुल सावधान रहें। व्रत का ये नियम आपको मानना जरूरी है, तभी भी आप छठ पूजा का, को संपन्न कर सकेंगी। तो चलिए जानते हैं कौन-कौन सी वो गलतियां हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने हमारे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके शेयर करेंगे। तो छठ पूजा में सूर्य देव को अर्घ का विशेष महत्व है, इसलिए साय और भोर में सूर्य उपासना न छोड़ें। सूर्य को अर्घ लोहे, स्टील या प्लास्टिक के लोटे से न दे, इसके लिए तांबा या किसी अन्य धातु के पात्र का इस्तेमाल कर सकते हैं। व्रत के समय परिवार का कोई भी सदस्य मांसाहारी भोजन न करे, चाहे वो घर में हो या घर के बाहर हो, वरना छठ पर भंग हो जाने की आशंका रहती है। छठ में शराब और धूम्रपान भी वर्जित है, इसलिए छठ में पूर्णतः सात्विक भोजन करें। बिना लहसुन प्याज का भोजन करें। घर से लहसुन प्याज बिल्कुल हटा दे, फेंक दे। अगर पहले से आपके घर में लहसुन और प्याज है तो उसे घर से बाहर फेंक दे या किसी को दे दे जिसके घर छठ व्रत नहीं हो रहा है। छठ का प्रसाद बनने की जगह भोजन न करे, न ही करने दे किसी को। बिल्कुल ही शुद्ध रखे छठ। जहाँ पे छठ का प्रसाद बनना है, छठ का ठेकुआ बनना है, जहाँ पे छठ व्रती लोग रहते हैं वहाँ पे किसी और लोगों को आकर खाने की मनाही रहती है, वहाँ पे अन्न ले जाना नहीं रहता है। छठ पूजा के दिन नए और साफ कपड़े धारण करने रहते हैं। ये चार दिनों का जो पर्व है छठ पूजा। इसमें चारों दिन नए नए वस्त्र पहनने रहते हैं। चार दिन की छठ पूजा में पलंग या बिस्तर पर सोना मना रहता है। जमीन पे ही कुछ पुआल या कंबल डाल के सोना रहता है व्रती को। छठ पूजा में भी अनिवार्य तौर पर ब्रह्मचर्य का पालन करना आवश्यक होता है। किसी से झगड़ा करने से बचे। chhath parv में घर में क्लेश नहीं होना चाहिए। तो जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी छठ व्रत कर रही हैं तो प्लीज़ इन बातों को, इन नियमों का पालन अवश्य करें और सब घर वाले को इन नियमों का पालन करने के लिए बोलें। तो आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.